सो ट्रेडर्स इस वीडियो में बात करने वाले हैं about Nifty and bank Nifty analysis. अब जैसे कि हम लोगों ने फ्राइडे के दिन पे मार्केट को देखा, मार्केट ने एक बहुत अच्छी रैली दिखाई यहाँ पर, और अगर अभी हम लोग ग्लोबल मार्केट उठा के देखते हैं तो लगभग 100 पॉइंट के आसपास नेगेटिव चल रहा है। तो मंडे के दिन पे हाई प्रोबेबिलिटी है कि हमको एक गैप डाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कैसे हम लोग प्लान करेंगे उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो let's start with the bank Nifty. तो bank nifty यहाँ पर देखिए ट्रेडर्स क्या किया है मार्केट ने, ये एक चैनल पैटर्न के अंदर हम यहाँ पर देख रहे हैं। देखिए ये हमारा लोअर चैनल है और ये है हमारा अपर चैनल। कहीं ना कहीं रिजेक्शन लेवल्स के आसपास ही मार्केट क्लोज हुआ है। अब कल के दिन पे हाई प्रोबेबिलिटी अगर nifty 100 पॉइंट के आसपास गैप डाउन दिखा रहा है तो bank nifty भी 200-250 पॉइंट के आसपास का गैप डाउन दिखेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर वाले जो डेड जोन लेवल है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर डेड जोन अपना आ जाएगा, वो है सेम 40,000। अब किसी ने पूछा था कि 40,000 कैसे आया, एक बार आप एक्सप्लेन कर सकते हो, तो एब्सोल्युटली यस, बिल्कुल मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ, आपको मैं समझाता हूँ। उसके लिए आपको थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे चलना पड़ेगा। अवली चार्ट के ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ और समझाता हूँ। देखो यहाँ पर क्या है। अब देखिए ट्रेडर्स, यहाँ पर क्या है, ये बन गया हमारा लेफ्ट, ये बन गया हमारा हेड और ये बन गया हमारा राइट शोल्डर। ठीक है, अब इसको मैं थोड़ा सा जूम इन करके देखता हूँ। तो ये जो इसका रिट्रेसमेंट वाला लेवल है वो कौन सा है, वो यहाँ पर है, राइट। ये जो हम लोगों की नेकलाइन है उसका रिट्रेसमेंट लेवल कहाँ आता है, यहाँ आता है। मतलब ये कौन सा लेवल है, समवेयर अराउंड, थोड़ा सा इसको हम प्रॉपरली देखते हैं यहाँ पर ऑलमोस्ट 39,930, 940 के आसपास आके रुकता है। Point number one. Point number two, यहाँ पर देखिए क्या किया मार्केट ने, एक रिजेक्शन बनाया हुआ है। ये है point number two. Point number three, 40,000 round number है, काफी टाइम से ऑलमोस्ट अगर आप देख रहे हो 10-15 दिन से वो नीचे की तरफ सस्टेन कर रहा है। दोबारा जब 40,000 के आसपास आएगा तो पहले तो रिजेक्शन फेस करेगा। अगर उसने सक्सेसफुली 40,000 के ऊपर क्लोज दे दिया तो यहाँ पर जो सेलर्स हैं 40,000 के आसपास वो लोग गिव अप कर देंगे और मार्केट पर आपको एक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। तो इसलिए हम लोगों का जो यहाँ पर डेड जोन है वो 40,000 है। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है 5 मिनट या 3 मिनट वाला कैंडल तो आपको एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड जाते हुए दिखा सकता है। अब बात करते हैं कि कल के दिन पे अगर गैप डाउन खुलता है या फ्लैट ओपनिंग होता है तो हम कैसे Trade करेंगे। ठीक है, I hope the dead zone कैसे मैंने यहाँ पर फाइंड आउट किया हुआ है, कैसे मैं यहाँ पर डिस्कस करूँ वो आपको क्लियर हो चुका है। अब लेट्स से जैसे कि हमको पता है कि bank nifty जो है हमारा गैप डाउन खुल सकता है, nifty गैप डाउन खुलेगा तो bank nifty भी गैप डाउन खुलेगा। तो कल मार्केट लेट्स से यहाँ ओपन होता है तो ट्रेडर्स ये जो जोन है ना, ये ये वाला जोन और ये वाला जोन थोड़ा सा ऊपर, मतलब फ्लैट ओपनिंग होने के बाद थोड़ा सा ऊपर की बात कर रहा हूँ, ये दोनों जोन जो है ना ये ट्रैप क्रिएट करने वाले जोन है। यहाँ पर ना आपको सपोर्ट मिलेगा ना रेजिस्टेंस मिलेगा, आपको थोड़ा स्मार्ट वर्क करना है। वो क्या, मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो आपको यहाँ Trade नहीं करना है, मार्केट को थोड़ा सा नीचे आने दीजिए, समवेयर अराउंड यहाँ। मैं 15 मिनट के चार्ट के ऊपर लेके चलता हूँ तो आपको क्लियर एकदम समझ में आ जाएगा मैं यहाँ पर क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको। देखिए जो दो आपको मैं ट्रैप जोन बता रहा हूँ वो एक ये जोन है थोड़ा बहुत यहाँ, और कल मार्केट जो गैप डाउन खुलेगा ना, ये ये जो जोन होगा ना ट्रेडर्स, ये हो जाएगा अपना थोड़ा बहुत काइंड ऑफ साइडवेज वाला जोन। यहाँ पर मार्केट कुछ भी कर सकता है, ओपन होने के बाद ऊपर भी जा सकता है, ओपन होने के बाद नीचे भी आ सकता है। तो हम थोड़ा स्मार्ट प्लान कैसे करेंगे, गैप डाउन खुलने देंगे, उसके बाद मार्केट को थोड़ा नीचे आने देंगे। हम प्लान करेंगे बाइंग करने के लिए यहाँ इस जोन के आसपास। कौन सा लेवल है ये? ये लेवल आता है समवेयर अराउंड आपका, ये लेवल आता है आपका 39,200, ठीक है। अगर मार्केट कल के दिन पे bank nifty फ्लैट ओपनिंग होता है या Gap Down Opening होता है, उसके बाद थोड़ा नीचे के लेवल्स पे आता है और आपको 39,200 पे ध्यान रखना, double bottom pattern, angle, bullish head and shoulder pattern, ये अगर दिखाता है तो हम यहाँ पर बाइंग प्लान करेंगे। स्टॉप लॉस क्या रहेगा? सिर्फ 50 पॉइंट्स का। क्यों 50 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस, इतना छोटा स्टॉप लॉस क्यों? उसके पीछे का लॉजिक है। देखो अब यहाँ पर क्या है, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है। कल अगर मार्केट गैप डाउन खुलने के बाद यहाँ पर ऐसा ब्रेकडाउन दे देता है, 39,160 के नीचे क्लोज दे देता है आपको, तो यहाँ पर आपको मार्केट नीचे जाते हुए दिखाएगा। ये जो अप मूव था ये काइंड ऑफ एक डाउन ट्रेंड के अंदर रिट्रेसमेंट था, यहाँ पर लोग ट्रैप हो चुके हैं। कल के दिन पे गैप डाउन खुला मार्केट, यहाँ पर जो सपोर्ट लेवल था वो टूट गया, अब मार्केट आपको और नीचे की तरफ जाके दिखा सकता है। तो कल फ्लैट ओपनिंग होता है या Gap Down Opening होता है, नीचे की तरफ आता है, तो हम लोग 200 लेवल्स के आसपास प्लान करेंगे। 40 टू 50 पॉइंट्स के आसपास का अपना मैक्सिमम स्टॉप लॉस होना चाहिए। 39,160 के नीचे निकलता है तो आप यहाँ पर सेलिंग प्लान करोगे। इसके उलट फ्लैट ओपनिंग होता है या थोड़ा बहुत गैप अप ओपनिंग होता है तो क्या हम यहाँ पर बाइंग करेंगे? नहीं, एब्सोल्युटली नहीं। अगर हम यहाँ पर बाइंग करेंगे तो देखो ये जो है ना, ये ये जो लेवल आपको दिख रहा है ये पूरा रिजेक्शन वाला लेवल है। तो कल मार्केट फ्लैट ओपनिंग होता है या गैप अप ओपनिंग होता है, मार्केट को हम थोड़ा ऊपर जाने देंगे। 40,000 जो है वो है हमारा डेड जोन, तो 39,910, 930 या 50, ऐसा जितना आपको छोटा स्टॉप लॉस चाहिए उस लेवल्स के आसपास आप क्या करोगे, डबल टॉप पैटर्न देखोगे, एंगल देखोगे या let's say bearish head and shoulder pattern देखोगे। अगर ऐसा पैटर्न बनता है तो आप यहाँ पर सेलिंग का प्लान कर सकते हो। और अगर आप ट्रेडर्स कम्युनिटी मेंबर हो तो आपको पता होगा कि यहाँ पर हमारी ब्रह्मास्त्र strategy जो है वो भी अप्लाई हो जाएगी, जहाँ से आपका one ratio three, one ratio five, one ratio seven, eight levels के भी मिलने के चांसेस होते हैं। छोटा स्टॉप लॉस बड़ा टारगेट होने के चांस होते हैं यहाँ पर इस लेवल्स पे। तो ये ध्यान रखिएगा। अगर मार्केट कल फ्लैट ओपनिंग होने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाता है तो बाइंग मत करना, यहाँ पर बाइंग करना रिस्की होगा। इस लेवल्स के आसपास हम सेलिंग करेंगे। फ्लैट ओपनिंग होने के बाद नीचे की तरफ आता है या Gap Down Opening होने के बाद नीचे की तरफ आता है तो 39,200 के आसपास हम प्लान करेंगे बाय करने के लिए। स्टॉप लॉस रखेंगे 40 से 50 पॉइंट का एंड 39,160 के नीचे निकलता है तो हम यहाँ पर सेलिंग प्लान कर सकते हैं। टारगेट वन हो जाएगा आपका 39,000, नेक्स्ट टारगेट आप प्लान कर सकते हो ये वाला 38,750 का। ये आपके ऑलमोस्ट सब जो टारगेट्स हैं यहाँ पर अचीव होंगे अगर कल ये ब्रेक कर देता है तो, क्योंकि वो सरप्राइज मूव हो जाएगा। काफी लोग यहाँ पर एंटिसिपेट करके बैठे हैं कि बस मार्केट अब ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, बहुत करेक्शन हो गया, ये एक सरप्राइज फैक्टर हो जाएगा और थोड़ा बहुत पैनिक आपको दिखा सकता है इस लेवल्स के आसपास। ध्यान रखिएगा ट्रेडर्स, मैं यहाँ पर सब बता देता हूँ, कल मार्केट अगर यहाँ गैप डाउन खुलता है तो ये जो जोन होगा, ये ये वाला जोन जो होगा और ये वाला जोन जो होगा, ये नॉन ट्रेडेबल जोन है। इसमें ट्रैप करने का बहुत ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी आपको दिखाएगा। फ्लैट ओपनिंग होने के बाद लेट्स से थोड़ा बहुत ऊपर, तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ नहीं बाय किया, यहाँ नहीं बाय किया, यहाँ नहीं बाय किया, तो मुझे यहाँ बाय करना चाहिए, और आप वो ट्रैप कर दोगे। तो ये जो है सेलिंग की टेरिटरी है। सेलिंग की टेरिटरी में हमेशा एक लुक्रेटिव वे में आपको बाइंग दिखती है ताकि आप ट्रैप हो जाओ, और जहां पर लेट्स से बाइंग वाली एरिया होती है वहां पर आपको लुक्रेटिव या पैनिक वे में आपसे एग्जिट करवाएंगे, उसके बाद फिर मार्केट टर्न अराउंड करता है। तो ये दोनों चीजें ध्यान पे रखते हुए कल के दिन पे आपको ट्रेड करना है। अगर हम बात करें nifty के ऊपर तो देखिए ट्रेडर्स, nifty में भी सेम वही सिनेरियो है। यहाँ पर अगर मैं ऐसे ड्रॉ करता हूं तो ये एक एंगल, अगर कंपेयर करें हम लोग bank nifty से तो nifty का जो एंगल है ना वो थोड़ा सा ज्यादा एग्रेसिव है। तो इसमें पहले हम लोग क्या करेंगे, ऊपर वाला जो डेड जोन है वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं, कौन सा आ जाएगा डेड जोन। डेड जोन जो अपना यहाँ पर बैठता है 17,260, ठीक है। ये है हमारा क्या, ये है हमारा यहाँ पर डेड जोन, ओके, 17,260। इसके ऊपर अगर 5 मिनट या 3 मिनट वाली कैंडल क्लोज देती है तो वहां से हम लोगों का जो माइंडसेट है बेरिश से वो शिफ्ट हो जाएगा बुलिश में, ओके। तो ये ध्यान रखिएगा इस पॉइंट पे, फ्लैट ओपनिंग होता है या गैप ओपनिंग होता है, जो भी हमारे लिए डेड जोन जो है ये फाइनल एंड फाइनल है, इसके ऊपर निकलेगा तो आपको फिर यहाँ से जो बेरिश वाला सोचे उसके अगेंस्ट हमको बुलिश वाला सोचना है। अगर आप बात करें यहाँ पर ये कैसे है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। सिंपल है ट्रेडर्स, यहाँ से ना हम लोगों को ये देखो, ये टॉप से बॉटम तक ये मैंने फिबोनाची ड्रॉ किया, तो देखो यहाँ पर क्या लेवल आके निकलता है, 618 लेवल वाला 270, तो मैं 260 का लेवल पकड़ता हूँ। ऑब्वियसली इस लेवल के आसपास आएगा तो हाई प्रोबेबिलिटी की और ऊपर की तरफ वो निकल सकता है। तो 17,260 जो है हमारा डेड जोन है कल के लिए। अब देखो जैसे कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं ग्लोबल मार्केट में कल हमारा गैप डाउन ओपन होने वाला है, तो अगेन ये जो जोन हो जाएगा ना ट्रेडर्स, ये ये वाला जोन ये हो जाएगा आपका ट्रैप वाला एरिया। तो यहाँ पर आपको काम नहीं करना है, आपको काम करना है थोड़ा मार्केट नीचे आता है, इस लेवल्स के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश करता है तो हम लोग प्लान कर सकते हैं बाय करने के लिए। लेवल हो जाएगा आपका, ये जो लेवल है, ये जो लेवल है आपका लेवल है 17,010, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, ये लेवल्स के आसपास आएगा तो मार्केट ट्राई कर सकता है गैप डाउन खुलने के बाद। यहाँ पर काफी जो वीक बायर्स है वो निकल गए। 17,010 के आसपास हम बाइंग प्लान कर सकते हैं। डबल बॉटम पैटर्न हो गया, एंगल हो गया, bullish head and shoulder pattern हो गया, वो अगर दिखता है तो हम यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा हमारा 16,980।
सिर्फ 30 पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस है। 16,980 कहां से आया, ये ब्रेकडाउन लेवल है। फ्लैट ओपनिंग होती है, गैप डाउन ओपनिंग होती है, उसके बाद 16,980 को ब्रेक कर देता है। तो यहाँ पर हम लोग बिंदास शॉर्ट कर सकते हैं, टारगेट 1, टारगेट 2, टारगेट 3, ये आप प्लान कर सकते हो। टारगेट्स क्या रहेंगे हमारे, फर्स्ट टारगेट हो जाएगा 16,900, नेक्स्ट टारगेट हो जाएगा आपका 16,840, लास्ट वाला आपका टारगेट बैठता है 16,000 ऑलमोस्ट 780 के आसपास। ये आपके टारगेट्स आके बैठते हैं। ऐसा अगर आप nifty को इसके नीचे शॉर्ट करते हो 16,980 के नीचे, अगर यहाँ पर लेट्स से कुछ भी डबल बॉटम पैटर्न, एंगल या bullish head and shoulder pattern बनाता है तो यहाँ पर सिर्फ आपका 30 पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस होगा। टारगेट आप क्या प्लान कर सकते हो, टारगेट आपका आज का जो क्लोजिंग है, मतलब फ्राइडे का जो क्लोजिंग है 17,120, आप वो बिंदास प्लान कर सकते हो। One ratio two, one ratio three, one ratio four करते हुए, ट्रेल करते हुए आप इसका प्लान कर सकते हो। अगर यहाँ पर वो सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, नहीं लेता है, नीचे की तरफ आता है, कुछ भी सेटअप वगैरह नहीं बनाता है, तो बिंदास हम लोग यहाँ पर सेल कर सकते हैं। नाउ लेट्स अज्यूम कि कल के दिन पे फ्लैट ओपनिंग होने का मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ जाता है, तो देखो अपना लेवल क्या है 17,260। तो यहाँ पर ये जो जोन हो जाएगा ना ट्रेडर्स, ये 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 नो ट्रेडिंग जोन हो जाएगा। मार्केट को थोड़ा फ्लैट ओपनिंग होने के बाद ऊपर की तरफ जाने दो, ये रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन है। 17,200 के आसपास हम प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। कंटिन्यूस उसने अपसाइड आया है, फर्स्ट टाइम ये रिजेक्शन लेवल्स के बाद आ रहा है, बहुत टाइम के बाद इस लेवल्स पे आसपास, तो यहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं 60 पॉइंट्स के आसपास का आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस होगा। एब्सोल्युटली थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस है, बट उसके अगेंस्ट में आपके पास जो टारगेट होगा वो एटलीस्ट वन रेशो थ्री के आसपास होगा। तो हम लोग यहाँ पर बिंदास प्लान कर सकते हैं। अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद थोड़ा ऊपर की तरफ आता है 17,200 के आसपास, ये रिजेक्शन, ये रिजेक्शन, यहाँ पर रिजेक्शन फेस कर सकता है। Double top pattern, angle, bearish head and shoulder pattern, अगर वो दिखता है तो आप यहाँ पर प्लान कर सकते हो। छोटा सा आपका 60 पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस है। टारगेट जो आप यहाँ पर प्लान करोगे तो फर्स्ट टारगेट आपका हो जाएगा 17,000 आपका 060, ये लेवल्स के आसपास। नेक्स्ट टारगेट आप बिठा सकते हो 17,000 का, तो वन रेशो टू से लेके वन रेशो थ्री आप यहाँ पर प्लान कर सकते हो अगर कल मार्केट फ्लैट ओपनिंग होने के बाद थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ आता है। आई होप आपने वीडियो एंजॉय किया होगा। कल ध्यान रखना, अगर मार्केट की ओपनिंग इस लेवल्स के आसपास होती है तो ट्रैप होगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि काफी लोग होने वाले हैं ट्रैप, मुझे लगता है जितना अंदाजा है गैप डाउन खुल जाएगा, काफी लोग कंफ्यूज्ड हैं। आपको क्या करना है, अपने टेरिटोरी पे वेट करना है। या तो नीचे आता है तो इस लेवल्स के आसपास हम छोटे स्टॉप लॉस से बाय प्लान करेंगे, नहीं होगा तो फिर नेक्स्ट टारगेट पे हम लोग डबल रेशो यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। फ्लैट ओपनिंग होने के बाद थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ आता है, मतलब कल खुलते ही अपने को कोई एक्शन नहीं लेना है। टेरिटोरी पे आता है, हमारे एंगल लेवल्स के आसपास आता है तो ही हमको एक्शन लेना है। छोटा स्टॉप लॉस रखते हुए बड़ा टारगेट हम यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Thanks for watching, will see you in the next video.